चलिए आपको दिखाते हैं जब चार फुक के दोस्त एक रूम में बैठ कर आपस में बात ना कर रहे हो तो उनके दिमाग में क्या चलता है अबे यार मैं क्या कर रहा हूँ इन चूतियाओं के साथ बैठ कर यार कोलणि पीने का मन कर रहा है लेकिन यहां पिऊंगा तो इन हराम कोरों के लिए भी मंगा नी पड़ेगी घर जा के पिऊंगा कि देखूं तो जरा यह साले दोस्ती के नाम पर कलंक हैं यह नहीं सोचते कि मेरी भी एक गल्फेंड बनवादें अगर इनसे दोस्ती ना कि होती तो आज किसी अच्छे कोली दें पड़ रहा होता यहां बैठके बिली नहीं फुग रहा होता हुग घर वालोंने अलग रूम दिया है पड़ाई करने के लिए सोचता जी अपको लाओंगा अपने रोम में लेकिन यह साले यहां से जाएंगे तब ही तो किसी को लाओंगा मैं साला हमेशा मैं ही क्यों पैसे घर्च करूं इन फुक्कों की जेब से तो कभी दो रुपे भी निकलते सालों ने जेब पे हाथ लगा कर भी नहीं देखा भुक्के कहीं के अब आप आप एए उपर वाले तुने मेरे साथ बहुत ना इंसाफी किये या तो मुझे भी एक गल्फेड दिलवाद दे बता इनका भी प्रेकश करवाद है रही हो इसकूल की शुट्टे का टाइम हो रहा है लडगी से बात बात करवाद हो यार यार यह दूट देख ले अब तो भूब भी लगने लगी लेकिन अगर कुछ खाने के लिए मंगाया तो तीन चार सो रुपे खर्च हो जाएंगे और इन मेंसे तो कोई कुछ देने वाला है नहीं भाई यो खाने का नइम हो गया यार पैसे मिला दर कुछ मंगा लेते हैं भाई मैरे को भूब भूब नहीं हो गाई मुझे बहुत जोर से भूब लगी है तो मैं अपने लिए मंग प्रेंगे